Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, General Science का टॉपिक एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है अपना epfo के अंदर रहता है, ठीक है। और क्वेश्चंस भी काफ़ी इसमें से पूछे जाने के चांसेस रहते हैं। एटलीस्ट पाँच से दस क्वेश्चंस आप General Science के एक्सपेक्ट कर सकते हो और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा क्योंकि जनरली बच्चे इन पार्ट्स को इग्नोर कर देते हैं। मैं आपको बताता हूँ, science, कंप्यूटर, इंग्लिश, ठीक है, और कहीं हद तक मैथ्स, पर मैं इनको मैथ्स को इन तीन सब्जेक्ट्स के साथ नहीं रखूंगा, इन तीन सब्जेक्ट्स को मैं बिल्कुल अलग रखूंगा। ये सबसे ज़्यादा इग्नोर्ड सब्जेक्ट्स हैं जिनको बच्चे इग्नोर कर देते हैं। जहाँ से आप कोचिंग ले रहे हो या जहाँ से आप पढ़ाई कर रहे हो वो भी इतना ज़्यादा एम्फसाइज इनके ऊपर नहीं डालते। पर पेपर क्लियर करने वाले जो बच्चे हैं उनसे कभी बात करके देखो, अल्टीमेटली ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इंग्लिश के बीस क्वेश्चन है, एक सौ बीस में से बीस क्वेश्चन इंग्लिश के आने हैं, ठीक है। अगर आप परसेंटेज निकालने की कोशिश करो इसकी कि कितना परसेंट बनता है, तो ये आप लगा लो, मेरी मैथ्स थोड़ी सी कमज़ोर है तो आप आ, मुझे थोड़ा लंबे तरीके से करना पड़ता है, तो अराउंड सिक्सटीन परसेंट पेपर जो है वो इंग्लिश का आ रहा है। पाँच क्वेश्चन कंप्यूटर के पच्चीस हो गए टोटल, और दस क्वेश्चन अगर आप science के पकड़ के चलो, thirty five question out of one twenty आपके डायरेक्टली इन तीन कंपोनेंट्स में से आ रहे हैं, और ये सबसे ज़्यादा इग्नोर्ड कंपोनेंट्स बन, बन के रह जाते हैं। तो इनके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस हमने करने की ज़रूरत है। और General Science वर्ड है, वहाँ पर आपको साइंटिस्ट या इसरो के चेयरमैन का पेपर नहीं देना, तो General Science के हिसाब से तैयारी करनी है। अगर आपने एन सी ई आर टीज पढ़ ली हैं दसवीं तक की, तो आपका General Science में हिट रेशियो अच्छा आ जाएगा, ठीक है। अब General Science के MCQs मैं आपको किस तरह से कराऊंगा, इसमें मैं आपको सेल्फ मेड MCQs नहीं कराऊंगा। General Science के MCQs हम किस तरह से करेंगे, हम UPSC के जो बाकी के पेपर होते हैं उनमें भी General Science आते हैं, जैसे आपका सीडीएस का पेपर हो गया, सीएपीएफ का पेपर हो गया, CISF का पेपर हो गया, और भी कोई पेपर जिनमें सी General Science सिलेबस में रहता है, उन क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। और अल्टीमेटली जब हम उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, अगर हम पिछले चार पाँच साल के ऐसे General Science के पेपर्स डिस्कस कर लेंगे, सीडीएस के, सीएपीएफ के, CISF के, ऑलमोस्ट आपकी पूरी छठी से लेके दसवीं तक की science की एनसीईआरटीज कवर हो जाएंगी। और मेरी बात मानिए, आपका हिट रेट बहुत अच्छा आएगा General Science के अंदर, ठीक है। तो वीडियोज़ आपने ये वाली रेगुलरली देखनी है General Science की सारी की सारी। ये नहीं सोचना General Science क्या पढ़नी, हिस्ट्री पढ़ लेता हूँ, जीएस पढ़ लेता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है भैया। अगर आप सीडीएस की प्रिपरेशन कर रहे हो, सीएपीएफ, तो उन सब एग्जाम्स में General Science बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सीडीएस में पच्चीस क्वेश्चन आते हैं कम से कम General Science के जीएस वाले पार्ट में, ठीक है। तो CISF, AC, EXE, LDCE दो हज़ार इक्कीस में पेपर हुआ था रिसेंटली, तो इसके पहले General Science के क्वेश्चंस करेंगे। पैटर्न वही रहेगा, पांच पांच क्वेश्चंस करेंगे, पहले आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा, फिर आंसर आएगा सामने और फिर उसको डिस्कस करेंगे। खुद से करने की भी कोशिश करनी है। और General Science सच मानिए बहुत बेसिक क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आते, और एक आधा अगर आ भी जाता है उसको छोड़ के चल, निकल सकते हैं अपन। पहला क्वेश्चन देखो, इससे आसान क्वेश्चन क्या होगा, which one among the following is a non luminous object. ठीक है, अगर आपको ल्यूमिनस नॉन ल्यूमिनस की डेफिनेशन पता है तो आप इसका आंसर इजीली कर सकते हो बिना किसी शंका के। इनमें से कौन सा नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, यानी कि चार ऑप्शन है, मतलब तीन ल्यूमिनस होंगे एक नॉन ल्यूमिनस होगा। सन, कैंडल, एलईडी बल्ब या मून। खुद से आंसर करने की कोशिश करनी है, उसके बाद आगे वीडियो को देखना है। तो आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन डी। ये गलत आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है, डी इसका आंसर होगा moon. Moon will be the correct answer. ठीक है, अब पहले जानते हैं ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट क्या होते हैं। ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट वो होते हैं जो खुद की लाइट एमिट करते हैं। ठीक है, जैसे सूरज है, सूरज किसी से रोश, सूरज किसी और की रोशनी से चमकता है क्या? नहीं, सूरज खुद की रोशनी से चमकता है। स्टार्स हैं, खुद की रोशनी से चमकते हैं। आपके कमरे में लगा हुआ बल्ब है, वो खुद की रोशनी से चमकता है। अब आप कह दोगे कि सर वो तो इलेक्ट्रिसिटी से चमक रहा है, ठीक है, लेकिन किसी और की लाइट तो नहीं रिफ्लेक्ट कर रहा ना, अपनी खुद की लाइट प्रोड्यूस कर रहा है बल्ब, चाहे इलेक्ट्रिसिटी से कर रहा है चाहे जिस भी चीज से कर रहा है, पर अपनी खुद की लाइट प्रोड्यूस कर रहा है। सन भी अपनी खुद की लाइट प्रोड्यूस कर रहा है। तो हम ऐसे ऑब्जेक्ट्स को जो अपनी खुद की लाइट प्रोड्यूस करते हैं, अपनी खुद की लाइट से शाइन करते हैं, हम उनको क्या बोलते हैं? हम उनको बोलते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स। ओके, और वो ऑब्जेक्ट्स जो अपनी खुद की रोशनी नहीं जो है प्रोड्यूस करते, बल्कि किसी दूसरे ऑब्जेक्ट ने जो लाइट प्रोड्यूस किया उसको रिफ्लेक्ट करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? Non luminous object. अब आपके सामने अगर आपका कोई चेयर रखा है तो आप लाइट बंद कर दो तो क्या चेयर में से रोशनी निकलती है? नहीं निकलती। जब लाइट ऑन करोगे तब आपको चेयर दिखेगी। क्यों? क्योंकि वो चेयर जो है, जो लाइट प्रोड्यूसिंग ऑब्जेक्ट है, उसकी लाइट लेकर के उसको रिफ्लेक्ट करके आपको चेयर दिख रही है, चेयर खुद से लाइट प्रोड्यूस नहीं करती। सिमिलरली जो आपका मून है, मून की खुद की लाइट नहीं होती, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं moon does not produce light of its own. Moon जो है लाइट रिफ्लेक्ट करता है, सन की लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट करता है मून, इसीलिए हमें मून दिखता है। नहीं तो अगर सन, सन की लाइट मून पर ना पड़ रही होती तो मून हमें दिखता ही ना। ठीक है, ब्लू स्काई जो हमें नीला आसमान दिखता है, क्यों दिखता है? क्योंकि सन की, सन की जो है रिफ्लेक्शन की वजह से। और अंधेरे में क्यों नहीं हमें दिखता नीला आसमान? प्लास्टिक, मेटल, जो भी हमारे आमने सामने नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट है और जो खुद की लाइट प्रोड्यूस नहीं कर रहा, वो हम क्या कहेंगे उसको? नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो क्वेश्चन एक बार दोबारा से देख लो, इससे बेसिक क्वेश्चन पेपर में नहीं आ सकता। और अगर ये हम छोड़ के आ रहे हैं तो इसीलिए हम छोड़ के आते हैं क्योंकि हमने रिवीजन नहीं की है। देखो छठी से दसवीं तक science पढ़ी है, उसके बाद क्या पता आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हो, आर्ट्स बैकग्राउंड से हो, नॉन science बैकग्राउंड से हो, तो कई बार ये जनरल सी चीजें नहीं याद रहती जब तक रिवीजन ना की हो, लेकिन अगर रिवीजन कर ली हो तो स्कोर बनता है इनमें। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, sodium chlorate is used in. देखो ज्यादातर क्वेश्चन एप्लीकेशन बेस्ड ही आते हैं, ज्यादातर क्वेश्चन एप्लीकेशन बेस्ड आते हैं। तो सोडियम क्लोरेट किस चीज में यूज होता है? टेक्सटाइल प्रिंटिंग एंड डाइंग में, मैच इंडस्ट्री में, एंटीसेप्टिक्स में या डिसइंफेक्टेंट्स में, किसमें सोडियम क्लोरेट का इस्तेमाल होता है?
एनसीईआरटी अगर पढ़ी होगी तो इजीली इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बिना किसी एक पैसे की भी दिक्कत के। एनसीईआरटी पढ़ी हुई होनी चाहिए बस। तो सोडियम क्लोरेट किस में यूज होता है, ठीक है, तो आंसर इसका क्या होगा? इसका आंसर होगा आपका option A, textile printing and dyeing. देखो कई बार क्वेश्चन जो है थोड़ा सा कंफ्यूज करने की कोशिश करता है। अब सोडियम क्लोरेट जो है वो अलग-अलग इंडस्ट्रीज में यूज होता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ टेक्सटाइल प्रिंटिंग एंड डाइंग में यूज होता है। सोडियम क्लोरेट ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग में भी यूज होता है, किताब के अंदर लिखा हुआ है कि ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पर एंटीसेप्टिक लिखा है। अब एंटीसेप्टिक का हमको नहीं पता, लेकिन प्रिंटिंग एंड डाइंग का क्लियरली किताब में लिखा हुआ है, तो हम इसीलिए ऑप्शन ए के साथ गए हैं, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना। मैं आपको यूजेस दिखा देता हूँ सोडियम क्लोरेट के। हर्बिसाइड में इसको यूज किया जाता है, एक्सप्लोजिव्स में इसको यूज किया जाता है, कलर्स में, मैचेस में भी इसको यूज किया जाता है। अब देखो मैच इंडस्ट्री यहाँ पर लिखी है, लेकिन ज्यादा जो यूज है इसका डाइंग में मेनली इसको यूज किया जाता है, ठीक है, ज्यादा इस्तेमाल डाइंग में किया जाता है। तो ये एक कंफ्लिक्टिंग क्वेश्चन है यूपीएससी का। यूपीएससी कई बार ऐसे कंफ्लिक्टिंग से क्वेश्चन डाल देता है, और अभी इसकी आंसर की भी नहीं आई है, इस पेपर की ऑफिशियल आंसर की भी नहीं आई है। तो ऐसे क्वेश्चंस में थोड़ा सा रिस्क तो रहता ही है। क्या पता हम इसका आंसर ए कर रहे हैं, यूपीएससी कह दे कि नहीं आंसर इसका बी है, क्योंकि मैचेस बनाने में भी इसका इस्तेमाल तो होता ही है, इंक्स में इस्तेमाल होता है, ब्यूटीफायर्स में इस्तेमाल होता है, फार्मास्यूटिकल्स में इस्तेमाल होता है, पेपर में इस्तेमाल होता है, डाइंग मैश बनाने में इस्तेमाल होता है, ठीक है, ओके। उसके बाद, अ, सॉल्वे प्रोसेस में इस्तेमाल होता है। देखिए मैं यहाँ पर एक छोटा सा चेंज करना चाहूंगा, आप इसमें आंसर के साथ जाएं, टेक्सटाइल प्रिंटिंग एंड डाइंग की जगह ऑप्शन बी के साथ जाएं, मैच इंडस्ट्री के साथ जाएं, ये ज्यादा बेटर आंसर रहेगा, ठीक है। गलत टेक्सटाइल प्रिंटिंग एंड डाइंग भी नहीं होगा, उसमें भी इस्तेमाल होता है, लेकिन आप इसके आंसर के साथ जाएं बी के साथ, मैच इंडस्ट्री के साथ। ये मैं अभी के अभी, अ, चेंज कर रहा हूं, पहले मेरे को मेरे हिसाब से इसका आंसर ए होना चाहिए था, पर अब मुझे लगता है कि इसका बेटर आंसर जो है वो बी होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि डाइंग मैश जो है मैंने भी यहाँ पर जब मैं इसको पढ़ रहा था, आंसर इसका बना रहा था, तब, अ, शायद मेरे से थोड़ी सी इग्नोरेंस हो गई और ये क्रिएशन ऑफ द पेपर में डाइंग में इस्तेमाल होता है, ठीक है, तो कंफ्यूजन मत रखना, ठीक है। मैच इंडस्ट्री इसका आंसर कर दो, बी इसका आंसर कर देना, ऑलराइट। उसके बाद it is used as an oxidising specialist in the large scale dye making process and an oxidising and bleaching operator. Medical field में भी इस्तेमाल होता है डिफरेंट ड्रग्स बनाने के लिए, और फर्टिलाइजर्स और एक्सप्लोजिव बनाने के लिए भी इस्तेमाल होता है। आंसर इसका बी जाएगा, बी जाएगा बच्चों इसका आंसर, मैच इंडस्ट्री, ध्यान में रखना। थर्ड क्वेश्चन देखो, who among the following is known as the father of nuclear physics? Nuclear physics के फादर कौन है? सीधा सा सवाल, ठीक है, एनसीईआरटी पढ़ी हो तो उसमें इजीली मिल जाता है। आंसर इसमें क्या रहेगा? देखो आता या नहीं आता वाला केस होता है। आंसर इसमें रहेगा आपका ऑप्शन ए, ई रुदरफोर्ड, ठीक है। ये एक बॉक्स है एज इट इज आपका जो एनसीईआरटी के अंडर गिवन है। तो E Rutherford, he was born in Spring Grove 1871। अपने लिए कुछ काम का नहीं है, कहाँ पे पैदा हुए थे नहीं पूछे जाने वाला। इंपॉर्टेंट क्या है कि he is known as the father of nuclear physics.
And he is famous for his work on radioactivity, ये आपको पता होना चाहिए कि किस फील्ड में इन्होंने काम किया है, and the discovery of nucleus. और ये जो इन्होंने डिस्कवरी की थी, इनका एक बहुत फेमस एक्सपेरिमेंट है जिसको बोला जाता है गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट। अच्छा, अब सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर क्वेश्चन बदल देता, who among the following scientist, who among the following scientist और who among the following nuclear physicist is known as, uh, is known for the gold foil experiment. Gold foil experiment बहुत है, बहुत, uh, इंपॉर्टेंट, uh, एक्सपेरिमेंट है ये, ठीक है, और बहुत बेसिक में आएगा, इसीलिए आपसे पूछा जा सकता है कि गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट किसने किया था। हालाँकि गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट आपको, आपका ऑब्जेक्टिव पेपर है, वहाँ पर कोई एक्सप्लेन करने के लिए नहीं पूछने वाला, पर यह सवाल सीधा-सीधा पूछा जा सकता है। तो उस केस में भी आपका आंसर हो जाएगा Rutherford, and he was also the Nobel, uh, prize winner in chemistry in 1908। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आपने याद रखना है। डेट ऑफ बर्थ और, uh, प्लेस ऑफ बर्थ वगैरह याद करने की आपको जरूरत नहीं है। Fourth question, pH of blood is, pH of blood कितना होता है बताइए। ऑप्शन देखिए 7, 6.5, 7.15, 7.40। ठीक है, अब जब मैं एनसीईआरटी में इस आंसर को ढूंढ रहा था और मैं ऑनलाइन भी सर्च कर रहा था, तो मेरी नज़र जो है फॉर एग्जांपल कहीं ऑनलाइन वेबसाइट्स के ऊपर पड़ी, फॉर एग्जांपल वेद-, अ, वेदांतु और बायजूस को मैंने, अ, देखा, क्योंकि टेंथ क्लास तक का मटेरियल जो है उनके पास, अ, वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल मिल जाता है कई बार। तो वेदांतु और बायजूस में अब जैसे लिखा हुआ है कि, अ, जो पीएच होगा वो 7.10 से लेके 7.40 तक होगा या 7.15 से लेके 7.40 तक होगा, ऐसे उन्होंने लिखा हुआ है। लेकिन यूपीएससी ने देखो सवाल किस तरह से पूछ लिया। अब यहाँ पे 7.15 भी है, 7.40 भी है, मैं इसका आंसर क्या करूँ, आंसर तो एक ही होना है। तो इस केस में देखो ऑनलाइन जितनी मर्जी चीजें ढूंढ लो, अल्टीमेट सोर्स जो है वो ऑथेंटिक बुक्स ही होती हैं। जो ऑथेंटिसिटी जो, जो आपका पेपर कंडक्ट करती है ना यूपीएससी, उसकी ऑथेंटिसिटी किताब होती है, उसकी ऑथेंटिसिटी कभी भी गूगल नहीं होती, उसकी ऑथेंटिसिटी कभी भी विकिपीडिया नहीं होती, उसकी ऑथेंटिसिटी कभी भी अनअकैडमी, वेदांतु, बायजूस, शिक्षा, कोई भी नहीं हो सकता उसकी ऑथेंटिसिटी। उसकी ऑथेंटिसिटी किताब है, ठीक है। तो किताब में क्या लिखा है, किताब में लिखा है 7.40 एनसीईआरटी के अंदर, एनसीईआरटी के अंदर, ठीक है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा 7.40, आंसर डी। देखो अब ये स्केल गिवन है एनसीईआरटी के अंदर, देखो पीछे आपको बैकग्राउंड में दिख भी रहा होगा NCERT not to be republished, पर अपन ने रिपब्लिश कर दिया तो कोई बात नहीं, पर ठीक है। तो ये एनसीईआरटी में स्केल गिवन है। अब यहाँ पर कुछ आपको पीएच स्केल पे कुछ, अ, डेली यूज आइटम्स का बताया गया है। अगर आप देखो गैस्ट्रिक जूस पूछा जा सकता है क्या है, 1.2, लेमन जूस 2.2, एसिडिक है दोनों। प्योर वाटर और ब्लड का कितना बताया है 7.4, पूछा जा सकता है। अब जैसे क्वेश्चन में यहाँ पर ब्लड पूछ लिया, पीएच ऑफ ब्लड इज, यहाँ पर पीएच ऑफ प्योर वाटर लिख देता, उसका कुछ जा थोड़ी रहा है।
प्योर वाटर लिख देगा आपके पेपर में, प्योर वाटर लिख कर दे देगा। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया 10 बेसिक होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन 14 बेसिक होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जनरली जब हम इनो वगैरह लेते हैं तो जब एसिडिटी हो जाती है तो इसीलिए इसको, अ, प्रिस्क्राइब किया जाता है। पूछा जा सकता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया पूछ लेगा कि पीएच क्या है। तो ये स्केल क्योंकि स्पेशली एनसीईआरटी के अंदर मेंशन्ड है, ये 5-6 आइटमों के पीएच आपको याद होने चाहिए। गैस्ट्रिक जूस का 1.2 यहीं पर याद कर लो, लेमन जूस का 2.2, दोनों एसिडिक हैं। प्योर वाटर और ब्लड न्यूट्रल की तरफ है 7.4, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया 10 एंड सोडियम हाइड्रोक्साइड 14। अच्छा ये तो आपको पता ही होगा ना ये क्या होता है, पीएच स्केल होता है। ये एसिडिटी या बेसिसिटी जो है, अ, आपको बताता है, 0 टू 14 का स्केल होता है, ठीक है। 0 to 6 acid, 7 is for neutral and फिर 7 टू 14 जो है वो आपका बेसिक रहता है। ओके चलो लास्ट क्वेश्चन देखो इस वीडियो का। Conversion of limestone to quick lime is an example of, again NCERT में से डायरेक्ट क्वेश्चन है। General science के क्वेश्चंस एनसीईआरटी से बाहर आते ही नहीं, और अगर एक आधा आ भी गया तो वो अपन छोड़ के आ सकते हैं, वो या तो करंट स्पेसिफिक होगा, करंट अफेयर्स में से कुछ पूछ लिया हो तो अलग बात है, नहीं तो एनसीईआरटी के बाहर से नहीं आता, और एक आधा ही आएगा करंट का General Science में से अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो। Conversion of limestone to quicklime is an example of decomposition reaction, substitution reaction, combination reaction, double decomposition reaction. Google करके देखो, पगला जाओगे, पगला जाओगे, इतनी डिटेल में मिलेगा, इतना सब कुछ मिलेगा, लेकिन अपने काम का क्या है यार, अपन ने science थोड़ी करनी है अब, ठीक है, हमने अब science नहीं पढ़नी, अब हमने science स्ट्रीम नहीं सिलेक्ट करनी है, हमें बेसिक पता होना चाहिए। एनसीईआरटी में 3-4 लाइनों में एक्सप्लेन्ड है और अपने वहां से काम निकल आएगा, ठीक है। तो ये क्या है, डीकंपोजिशन रिएक्शन है। आंसर इसका ऑप्शन ए होएगा। सबसे पहले तो डीकंपोजिशन रिएक्शन क्या होता है, जब किसी रिएक्शन में एक सिंगल रिएक्टेंट, जैसे यहां पर हमें क्या दिया हुआ था, लाइमस्टोन टू क्विक लाइम, अब यहां पर ये लाइमस्टोन है CaCO3, अब CaCO3 एक सिंगल रिएक्टेंट है और जब ये ब्रेक डाउन कर जाएगा टू गिव सिंपलर प्रोडक्ट्स, अब एक आइटम, एक रिएक्टेंट ब्रेक डाउन होकर के दो कंपाउंड्स, दो प्रोडक्ट्स देगा, तो उसको हम क्या कहते हैं, डीकंपोजिशन, क्योंकि एक सिंगल रिएक्टेंट का डीकंपोजिशन हो रहा है, ठीक है। तो decomposition of calcium carbonate to calcium oxide, calcium oxide यानी कि आपका quick lime and carbon dioxide on heating is an important decomposition reaction. और यही हमसे पूछा गया था सवाल में कि ये किस टाइप का एग्जाम्पल है। अब बिल्कुल इतना फालतू का पढ़ते रहे हम, ऑनलाइन खोल लेंगे तो पता नहीं ग्रंथ आ जाएंगे, फायदा क्या होगा, कुछ फायदा नहीं होगा। सिर्फ क्वेश्चंस कर लोगे ना General Science के, बड़ा पार उतर जाएगा अगर अच्छे से आंसर्स देख के कर लोगे, सिर्फ ऑप्शन रटोगे। अच्छा देखो एक और चीज, अब ये भी इसका मतलब नहीं है कि, अ, क्वेश्चन खोला conversion of limestone to quicklime is an example of, answer इसका है डिकम्पोजिशन रिएक्शन, रट्टा लगाने लग गए डिकम्पोजिशन डिकम्पोजिशन डिकम्पोजिशन, वो भी खराब चीज है, वो भी खराब चीज है। एटलीस्ट आपको मतलब पता होने चाहिए कि डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता क्या है, ताकि अगर आगे देखो सेम सवाल नहीं पूछेगा यूपीएससी, पर मिलता जुलता तो पूछ लेगा, मिलता जुलता तो पूछेगा, तो उसमें तो अपने को पता होना चाहिए ना। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन हो गया, तो कैल्शियम ऑक्साइड, जो कैल्शियम कार्बोनेट है वो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में डिकम्पोज हो जाता है हीट करने के ऊपर, और वेरियस इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है, क्योंकि कैल्शियम ऑक्साइड जो है ये आपका यूज होता है सीमेंट बनाने में, सीमेंट बनाने के अंदर इसका इस्तेमाल होता है। अब देखो यहां पर क्वेश्चन पूछ लेगा कि calcium oxide is used in the manufacturing of which industry और is used in the manufacturing of what. नीचे चार ऑप्शन दे देगा, उसमें से एक ऑप्शन होएगा सीमेंट, बन गया एक क्वेश्चन। तो क्वेश्चन के सोल्यूशन अच्छे से देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है, पर बहुत ज्यादा डिटेल में घुसना भी जरूरी नहीं है। ओके चलिए, ऑलराइट, तो यहां पर ये वीडियो हम एंड करेंगे, ठीक है। पांच क्वेश्चंस हमारे हो गए हैं, इसी तरह से General Science के पांच पांच क्वेश्चंस आपको मिलते रहेंगे, देखते रहो वीडियोस। ऑलमोस्ट आपकी सारी एनसीईआरटी खत्म हो जाएगी जितने मैं क्वेश्चंस कराऊंगा उतने में ही। ऑलराइट, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है यार, एक चीज़ ये ध्यान में रखनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है चैनल को, जितनी रीच बढ़ेगी ना उतना एनर्जी आएगा, ठीक है। चलिए तो मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए all the best and bye bye.